तो कहानी की शुरुआत में हम कुछ गॉब्लिन्स को पार्टी करते हुए देखते हैं। उन सबको पार्टी करते हुए हमारे कहानी का हीरो हारुका छुपकर देख रहा होता है, लेकिन तभी वो वहां से जाने लगता है, लेकिन गलती से उसका पैर एक लकड़ी के नीचे आ जाता है, जिसके आवाज से गॉब्लिन्स को इसके यहाँ पे होने का पता चल जाता है। जिसके बाद गॉब्लिन्स हारुका के पीछे पड़ जाते हैं। तभी हारुका वहां से भागने लगता है। भागते भागते एक बहुत बड़ी लंबी छलांग लगाता है, जिसे जो गॉब्लिन्स उसके पीछे पड़े थे वो सब एक गड्ढे में गिर जाते हैं। जिसके बाद हारुका कहते हैं कि ये बहुत ज्यादा करीब था, ये तो अच्छा हुआ मैं पहले से ही एक गड्ढा बनाए रखा था। उसके बाद हारुका कहता है कि अभी मैं एक दूसरी दुनिया में अकेले सर्वाइव कर रहा हूँ। उसके बाद हारुका इस दुनिया में कैसे आया इसके बारे में बताता है। उसके बाद हमें एक पास्ट का सीन देखा जाता है, जहाँ पे हारुका क्लास में बैठ के एक बुक पढ़ रहा होता है और वहाँ के क्लास में चारों तरफ बच्चे एक ग्रुप बना के बातें कर रहे होते हैं। और हारुका कहता है कि तुम दे सकते हो मैं अकेले हूँ, अगर तुम सोच रहे होगे कि मैं अकेले क्यों हूँ तो इसका आंसर एकदम सिंपल है, मुझे अपने क्लासमेट से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, अगर मैं उनसे बातें करने लगा तो वो लोग मुझे बुक पढ़ने नहीं देंगे। उसके बाद हारुका देखता है कि क्लास में अचानक एक समनिंग सर्कल क्रिएट होता है, जिसको देखकर हारुका समझ जाता है कि ये एक मैजिक सर्कल है दूसरी दुनिया में जाने का, क्योंकि इसके बारे में वो नॉवेल्स और मांगा में बहुत पढ़ा है। कुछ समय के लिए हारुका तो खुश हो जाता है, लेकिन कुछ समय के बाद हारुका कहता है दूसरी दुनिया में जाना बहुत बड़ा सरदर्द होगा, क्योंकि वो anime में देखा है दूसरी दुनिया में जाने के बाद मेन कैरेक्टर को कितना ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ता है। और वो कहता है कि इससे अच्छा होगा मैं यहाँ पे रह के anime और मांगा पढ़ता रहूँ। उसके बाद वो क्लास से बाहर जाने लगता है, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुल रहा होता है। वो बहुत कोशिश करता है लेकिन दरवाज़ा खुल नहीं रहा होता है। उसके बाद देखता है वो क्लास के ऊपर छत में जाने के लिए रास्ता है, तभी वो क्लास के छत में चला जाता है, लेकिन वो सोचता है कि वो वहाँ पे सेफ है, लेकिन वो समनिंग सर्कल वहाँ पे भी आ जाता है। जिसके बाद हारुका एक वाइट रूम में टेलीपोर्ट हो जाता है, जहाँ पे वो चारों तरफ देखता है वहाँ पे कोई नहीं होता है, लेकिन तभी अचानक वहाँ पे एक बूढ़ा आदमी आता है, जिसे देख के हारुका समझ जाता है कि ये दूसरी दुनिया का गॉड है। जिसके बाद गॉड हारुका को कहते हैं कि तुम इतने लेट क्या कर रहे थे, और उसके बाद गॉड हारुका को जल्दी से अपने स्किल्स चुनने के लिए कहते हैं। उसके बाद हारुका कहता है मेरे क्लासमेट यहाँ पे पहले आ चुके हैं और जितने भी पावरफुल स्किल्स होंगी वो पहले ही सिलेक्ट कर चुके होंगे और बोर्ड पे जितने भी स्किल्स होंगी वो सारी बेकार होंगी। और उन सारी स्किल्स को देखने के बाद हारुका काफी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि इनमें से तो एक भी स्किल काम की है ही नहीं, अगर मैंने इन स्किल्स का इस्तेमाल करूंगा तो मैं दूसरी दुनिया में किसी को भी मार नहीं पाऊंगा।
मारना तो दूर की छोड़ो, मैं दूसरी दुनिया में एक भी दिन सरवाइव नहीं कर पाऊंगा। और इसकी ये बात सुन के गॉड काफी ज्यादा परेशान हो जाते हैं। उसके बाद गॉड परेशान होके जितने भी यूजलेस स्किल थे वो सारी गॉड हारुका को दे देते हैं और दूसरी दुनिया में टेलीपोर्ट कर देते हैं। दूसरी दुनिया में टेलीपोर्ट होने के बाद हारुका देखता है उसके पास एक बैग पड़ा है जिसमें कुछ कुछ आइटम्स और कपड़े थे और जो बैग होता है उस बैग के अंदर अनलिमिटेड आइटम स्टोर करके रख सकते हैं और उसमें से हारुका कपड़े पहन लेता है। और उसके बाद हारुका अपने स्टेटस को चेक करने वाला होता है, लेकिन तभी आवाज आता है कि सबसे पहले तुम्हें डाइस का इस्तेमाल करना होगा। और जैसे ही हारुका डाइस फेंकता है उसमें डबल एम आया होता है और इसका मतलब हारुका को कुछ समझ नहीं आ रहा होता है। और इसके बाद वो सोचता है कि आखिरकार वो इस एम स्किल्स को किस पे लगाए। उसके बाद वो अपने इस एम स्किल्स को अपने लक पे लगाता है। उसके बाद जब वो अपने स्टेटस को चेक करता है उसका जो लक का लेवल वो मैक्स हो गया होता है और वो देखता है कि उसे वो सारी बेकार स्किल मिली हुई थी और उसे दो और एक्स्ट्रा स्किल्स मिली थी जो कि एक लोनर की होती है और उसे इस दुनिया में भी अकेले रहना होगा और ना ही वो किसी के पार्टी ज्वाइन कर सकता है, ना वो दोस्त भी बना सकता है। और इसके बाद वो काफी सारा स्किल्स का इस्तेमाल कर पाएगा। और वो सोच रहा होता है कि आखिरकार मैं अकेला यहाँ पे क्यों हूँ, मेरे वो जो बाकी क्लासमेट वो भी तो मेरे साथ यहाँ पे आए थे, बट छोड़ो उनको, उनसे क्या ही लेना देना है मेरा। और मैं यहाँ पे सबसे पहले अपने लिए एक घर बनाता हूँ। और वो सोचता है कि मेरे पास इतनी सारी स्किल्स है, वो सारी स्किल मॉन्स्टर से लड़ने के टाइम मेरे काम आ पाएगी या नहीं। जंगल में वो चारों तरफ देखता है लेकिन उसे ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा होता है और वो सोचता है कि मेरे पास कॉन्टैक्ट लेंस भी तो है। और इसके बाद वो जैसे ही उन्हें पहनता है उसे सारी चीजें साफ दिखाई देने लगता है और साथ ही उन सभी चीजों के नाम भी लिखे हुई उसे दिखाई देते हैं। वो जंगल में सारी चीजों को काफी ज्यादा आसानी से देख पा रहा था और साथ ही उसे रास्ते में काफी सारे मशरूम खाने के लिए मिलते हैं और वो उन मशरूम को अपने बैग में डाल लेता है। और उसके बाद वो आगे बढ़ता है। कुछ समय बाद उसे एक नदी दिखाई देती है। वो बैग में पानी भर के उसी बैग से पानी पीने लगता है और इसके बाद वो आगे बढ़ता है, जिसके बाद उसे एक गुफा दिखाई देती है और वो सोचता है कि कहीं इसके अंदर कोई मॉन्स्टर ना हो। और जब वो उसके अंदर जाता है तो उसे पता लगता है यहाँ पे कोई मॉन्स्टर नहीं है। फिर वो डिसाइड करता है कि वो अपना बेस कैंप यहीं पे मनाएगा और उसके बाद वो अपने बैग में से लैंटर्न और टेंट को बाहर निकालता है, जिससे कि वो रात में यहाँ पे आराम से रह पाए। उसके बाद वो कुछ लकड़ियों को इकट्ठा करता है और अपने टेम्परेचर मैजिक से वहाँ पे आग जलाता है, जिससे कि जो आसपास के मॉन्स्टर है वो उससे दूर रहेंगे।
जिसके बाद हारुका कहने लगता है कि मेरे पास जो स्किल्स है मैंने सोचा था वो सब बेकार के होंगे, लेकिन वो तो बड़े काम के निकल रहे हैं। इसके बाद हारुका को नींद आने लगती है और वो सोने चला जाता है, लेकिन सोने से पहले वो अपनी स्टेटस को चेक करने लगता है। अब उसे पता चलता है कि उसका जो टेम्परेचर मैजिक था वो इवॉल्व होके अब एक फायर मैजिक में बदल गया है और ये भी देखता है कि उसे एक और ट्रैकिंग स्किल भी मिली है जिसका यूज करके वो मॉन्स्टर को आराम से ढूंढ पाएगा। उसके बाद उसे नींद आ जाती है और वो सोने चला जाता है और अब सुबह हो जाती है। हारुका डरते हुए उठता है और कहता है कि अच्छा हुआ कोई मॉन्स्टर भी हमला नहीं किया। जिसके बाद हारुका कहता है कि मैंने जो आइटम लगाया था वो सच में बड़ी काम की है। जो लाइटन हारुका ने लगाया था उससे मॉन्स्टर दूर रहते हैं। जिसके बाद हारुका को बहुत जोर से भूख लग रही होती है और वो जो मशरूम को कलेक्ट किया था उनको फायर आग का इस्तेमाल करके पकाने लगता है। पकाने के बाद हारुका को वो मशरूम काफी ज्यादा टेस्टी लगता है और हमें ये पता चलता है कि विलेजर सेट के वजह से हारुका को एक पैन और एक नाइफ भी मिल गया था, जो देखकर हारुका कहता है कि ये सेट तो काफी कमाल का था, इस दूसरी दुनिया में सरवाइव करने में ये काफी ज्यादा मदद करेगा। इसके बाद हारुका सोचता है कि उसे अब आगे क्या करना चाहिए, इसलिए वो भी डिसाइड करता है कि सबसे पहले वो जितना हो सके उतना फूड इकट्ठा करेगा और साथ में उसे सेफ्टी करने के लिए कुछ करना पड़ेगा। आगे जाकर उसे काफी अलग-अलग चीजें मिलती है जिन्हें वो कलेक्ट करके अपने बैग में रखता है। तभी अचानक से उसकी प्रेजेंस डिटेक्टिंग स्किल से उसे कुछ गॉब्लिन्स का महसूस होता है, जिसके बाद हारुका उन गॉब्लिन्स को देख के काफी ज्यादा डर जाता है। इसके वजह से वो अभी वहाँ पे छुप जाता है। जिसके बाद हारुका उन गॉब्लिन्स के स्टेटस को देखता है तो वो, वो स्टेटस वो काफी अच्छे थे, इसलिए वो अब सोच रहा होता है कि क्या वो इन गॉब्लिन से जीत सकता है। यहाँ पे हारुका एक स्टिक को निकाल लेता है और उनसे लड़ने की सोचता है। हारुका यहाँ पे सोचता है कि अपने इस स्टिक को मैजिक से रैप कर देगा। अभी इस स्टिक से ग्लो करने लगता है और हारुका उन गॉब्लिन से लड़ने के लिए तैयार हो जाता है और उनमें से एक गॉब्लिन के ऊपर वो हमला कर देता है। हारुका उस गॉब्लिन को किसी तरह वो हरा देता है, लेकिन वहाँ पे और एक गॉब्लिन होता है और वो भी गॉब्लिन हारुका के ऊपर हमला कर देता है और इस गॉब्लिन की मूवमेंट काफी ज्यादा स्लो होती है, जिससे हारुका अपनी मैजिक का इस्तेमाल करके काफी ज्यादा आसानी से हरा देता है। उनसे लड़ते लड़ते शाम हो जाती है, जहाँ पे हारुका एक नदी के पास जाता है। उस नदी में हारुका अपने आप को पूरी तरह साफ करता है और वो बहुत खुश होता है। उसकी पहले लड़ाई वो काफी आसानी से सरवाइव कर पाया और साथ ही वो काफी सारी न्यू चीजें की सीखा है। उसके बाद वो घर वापस आ जाता है, जिसके बाद वो फिर से मशरूम खाने लगता है क्योंकि उसके पास और कुछ खाने के लिए है नहीं। उस गॉब्लिन से लड़ने के बाद उसे गॉब्लिन क्यूब मिला होता है, पर वो उसे ठीक से यूज नहीं कर पाता है क्योंकि वो काफी ज्यादा भारी होता है।
और उसके बाद जब वो अपने स्टेटस को देख रहा होता है, अब वो एक दूसरे लेवल पर जा चुका है, जिसके बाद वो अपनी काफी सारी स्किल्स को देखते हैं जो कि लेवल अप हो चुका होते हैं। फिर हम देखते हैं तीसरे दिन जहाँ पे हारुका फिर से मशरूम खा रहा होता है, लेकिन वो मशरूम खाते खाते वो पक गया होता है। खाना खाने के बाद हारुका डिसाइड करता है कि अब वो अपने पावर को इनहेंस करेगा। इसके बाद हारुका बाहर निकलता है अपने मैजिक प्रैक्टिस करने के लिए, जहाँ पे हारुका खाने के लिए मीट ढूंढ रहा होता है। फिर इससे याद आता है कि वो बाहर मैजिक प्रैक्टिस करने के लिए निकला था। हारुका यहाँ पे अपना मैजिक इन्फ्यूजन स्किल का इस्तेमाल करता है और लंबी लंबी जंप मारने लगता है। और हारुका को यहाँ पे दो गॉब्लिन्स मिलते हैं और वो एक झटके में दोनों को खत्म कर देता है। हारुका में बताता है कि वो यहाँ पे कल से बैटल परफॉर्म कर रहा है, पर उसके सामने और भी ज्यादा गॉब्लिन आ जाते हैं और वो डिसाइड करता है कि वो पीछे भाग जाएगा। और हारुका कहता है कि वो रोज हर सुबह गॉब्लिन से फाइट करता है और रात को अपनी मैजिक प्रैक्टिस करता है। और हारुका कहता है कि वो पांचवें दिन फाइनली सक्सेसफुल हुआ गॉब्लिन्स को एक ही झटके में खत्म करने में। इसी के साथ ही वो अपने बेस को भी थोड़ा सा अच्छा बनाया है और अभी तक उसका लाइफ फाइनली ठीक ठाक बीत रहा होता है। और रात में हारुका यहाँ पे एक खरगोश को पकड़ने के लिए उसके पीछे भाग रहा होता है। इसको पकड़ने के बाद हारुका को वहाँ पे किसी का होने का महसूस होता है, लेकिन इस बार वो गॉब्लिन्स नहीं थे। हारुका पता कर लेता है कि ये उसी के क्लास के बच्चे होते हैं जो कि गुंडे ग्रुप के लड़के थे। हारुका डिसाइड करता है कि वो उनसे कोई मतलब नहीं रखेगा। और हारुका ये भी नोटिस करता है कि दूसरी साइड से छपरी लड़कियों का ग्रुप भी यहाँ पे आ रहा होता है और तीसरी तरफ से और भी बच्चे आ रहे होते हैं और ग्रुप ओटाकू वालों का था। और यहाँ पे हारुका अपने क्लास के लीडर को भी दिखता है। इसके बाद हारुका बताता है कि वो अपने क्लास रेप को बहुत पहले से जानता है, इसलिए वो उससे हाय बोलने के लिए सोचता है, लेकिन वो रुक जाता है क्योंकि उसे अकेले रहने में काफी ज्यादा फ्री महसूस होता है। हारुका देखता है कि उसके क्लासमेट सब उसी के तरफ आ रहे होते हैं, तभी वो झाड़ियों में छुप जाता है। हारुका के झाड़ियों में कूदने की वजह से वहाँ पे आवाज हो जाती है, जिस आवाज को ये बंदा सुन लेता है, इसीलिए वो झाड़ियों की तरफ जाने लगता है। जैसे ही वो झाड़ियों की तरफ जाता है, उस झाड़ियों में से एक खरगोश बाहर निकलता है। वहाँ पे खड़े जितने भी लोग को ये लगता है कि ये आवाज इस खरगोश के वजह से आ रहा था और सब लोग वहाँ से चले जाते हैं। और यहाँ पे हारुका थोड़ा सा रिलैक्स फील करता है, लेकिन इन झाड़ियों में छुपकर हारुका इन छपरी लड़कों का आवाज सुन रहा होता है, लेकिन ये सब अपनी क्लास के लड़कियों के बारे में गंदी गंदी बातें कर रहे होते हैं। फिर हारुका सोचने लगता है कि अगर ये लोग कुछ भी उल्टा सीधा करने के बारे में सोचेंगे तो वहाँ पे क्लास लीडर है, इन लोगों को देख लेगी वो।
वहाँ पे एक लड़का होता है जो कि तनाका नाम के लड़के से पूछता है, क्या ये स्किल का इस्तेमाल करके हम कुछ भी कर सकते हैं? तनाका नाम का लड़का कहता है कि हाँ, हम कुछ भी कर सकते हैं। पीछे खड़े हारुका सोचता है कि ये लोग तो तनाका को एक गूगल की तरह यूज कर रहे हैं और जैसे ये लोगों को पता चल जाता है अपने स्किल्स को कैसे यूज करते हैं, जिसके बाद ये लोग वाइस प्रेसिडेंट की ओर जाने लगते हैं और यहाँ पे हारुका भी वहाँ से चला जाता है और यहाँ पर हारुका अपने बेस पर वापस आ जाता है और वो देखता है कि उसका लोनर स्किल लेवल टू पे जा चुका है। इसका मतलब वो अब लेवल अप हो चुका है और वो सोचने लगता है कि ये इसलिए हुआ क्योंकि वो अपने क्लासमेट को आज इग्नोर किया। और हारुका यहाँ पर देखता है कि उसका ओवरऑल खुद का जो लेवल है वो बस लेवल थ्री है। ये यहाँ पे सोचता है कि इसका लेवल इतना कम है इसीलिए कि उसके पास मास्टर ऑफ नॉन और ब्लॉक हेड करके दो स्किल्स है। मास्टर ऑफ नॉन स्किल्स के वजह से वो किसी भी एक चीज पर ज्यादा देर तक फोकस नहीं कर सकता, लेकिन अभी भी हारुका इन चीजों के होते हुए हर चीज को अच्छे से हैंडल कर पा रहा है। हारुका को अपने दूसरे स्किल्स के बारे में कुछ समझ में नहीं आ रहा होता है, इसीलिए वो डिसाइड करता है कि अब वो खाना खाएगा। खाना खाने के बाद हारुका सोने की कोशिश करता है, लेकिन हारुका सो ही नहीं पा रहा होता है क्योंकि उसको लड़ने की आवाज आ रही होती है। ये सब आवाज सुनने के बाद हारुका वहां से बाहर निकलता है। ये सारी आवाज सुनने के बाद हारुका बाहर निकलता है और सोचता है कि आखिर बात चल क्या रहा है। बाहर निकलने के बाद हारुका देखता है कि उसके क्लास के बच्चे जो ओटाकू ग्रुप से थे वो सब गॉब्लिन से लड़ रहे होते हैं। हारुका ने उनको मदद करने के बारे में सोचता है, लेकिन जैसे ही वो अपने अप्रेजल स्किल का उनके ऊपर इस्तेमाल करता है, जो ये लड़के थे उनका लेवल काफी ज्यादा अच्छा था और वो सोचता है कि इन लोगों के पास मेरे से अच्छे स्किल्स हैं। और ये ये सोचता है कि उसके क्लास में जितने भी बच्चे थे वो उससे ज्यादा टैलेंटेड थे। और हारुका कहता है कि इन लोगों का लेवल भी मुझसे बहुत ज्यादा है, ये लोग अपने आप संभाल लेंगे। और यहाँ पे जैसे ही हारुका जाने वाला होता है वो देखता है कि जो गॉब्लिन है इन ओटाकू ग्रुप के ऊपर पीछे से हमला करने वाला है। उसके बाद हारुका को याद आता है कि ये ओटाकू ग्रुप के लड़के स्कूल में उसके कई बार मदद की है, इसलिए अभी यहाँ पे हारुका उनको बचाने के लिए आगे जाता है। ऐसा बोलने के बाद वो तेजी से जाता है और उन दो गॉब्लिन को मार देता है और उन सब की जान बचा लेता है। और अब उनसे कहता है कि क्या तुम सब लोग ठीक हो? और वो सब हारुका को वहाँ पे देखकर काफी ज्यादा हैरान हो जाते हैं और कहते हैं तुम यहाँ क्या कर रहे हो? और अगले सीन में हम देखते हैं कि वो सब हारुका का शुक्रिया अदा करते हैं उन सब की जान बचाने के लिए। हारुका कहता है कि अरे कोई बात नहीं, ये तो मेरा फर्ज था। उसके बाद हारुका उन सबको अपने गुफा में ले जाता है और वो लोग गुफा के अंदर आने के बाद काफी ज्यादा हैरान हो जाता है क्योंकि हारुका ने इस गुफा को इतना ज्यादा कमाल का जो बनाया था और उसकी तारीफ करते हैं और कहते हैं कि क्या तुमने ये सब अकेले बनाया है। हारुका उन सबको हाँ कहता है। वो लोग अब कहने लगते हैं कि ये जगह काफी ज्यादा बड़ा है। उसके बाद हारुका उनसे पूछता है कि आखिर बाकी सब लोगों का क्या हुआ और वो लोग कहाँ पर है और तुम सब अकेले रात में बाहर क्या कर रहे थे, जिस पर वो लोग सब बताते हैं कि दरअसल हम लोग भाग गए हैं। जो सुनकर हारुका काफी ज्यादा हैरान हो जाता है और अब वो उन लोगों से पूछता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ और वो लोग भी उसे सारी बात बता देते हैं। और यहाँ पर हमें पता लगता है कि आखिर हुआ क्या था। अगला सीन तब का होता है जब हारुका को छोड़कर उसकी पूरी क्लास एक नए वर्ल्ड में टेलीपोर्ट हो गई थी। यहाँ पर सभी बच्चे बस यही सोच रहे होते हैं कि क्या सच में ये लोग एक नई दुनिया में टेलीपोर्ट हो चुके हैं। कुछ बच्चे यहाँ पर इस चीज को लेकर रोने लगते हैं और कुछ बच्चे बहुत ज्यादा परेशान हो चुके हैं क्योंकि अब वो एक नई दुनिया में आ चुके हैं। वहीं पर कुछ बच्चे कहने लगते हैं कि अब हम क्या करें, हमें दूसरी दुनिया के बारे में कुछ भी नहीं पता। वो जो ओटाकू ग्रुप के लड़के होते हैं वो कहते हैं हमें दूसरी दुनिया के बारे में सब कुछ पता है। उनकी ये बात सुनने के बाद वो जो छपरी लड़के होते हैं उनके पास जाते हैं और कहते हैं कि तुम्हें जो कुछ भी पता है हमें जल्दी से बताओ। इतने सारे बच्चे को यहाँ पर हल्ला वल्ला करते हुए देखकर वो जो क्लास की लीडर होती है उन सबको साथ रहने के लिए कहती है। बट तभी यहाँ पर गॉब्लिन्स आ जाते हैं। उन गॉब्लिन्स को देखकर यहाँ पे जो सभी बच्चे होते हैं वो काफी ज्यादा डर जाते हैं, लेकिन ये जो ओटाकू वाले होते हैं वो इन गॉब्लिन्स से बिल्कुल भी नहीं डरते हैं। वो लोग यहाँ पर अपने स्किल्स का इस्तेमाल करते हैं और उन गॉब्लिन्स को आराम से हरा देते हैं। और इसी के साथ वहाँ पर कुछ और बच्चे उनके साथ मिलकर उन गॉब्लिन्स को हरा देते हैं। ये सारी चीजें देखकर क्लास लीडर कहती है कि अब हम सबको एक सेफ जगह पर चलना चाहिए, जहाँ पर ये बच्चे उसकी बात मान लेते हैं। और अगले सीन में ये लोग एक नदी के किनारे पर होते हैं। यहाँ पे जो ओटाकू ग्रुप के लड़के होते हैं वो इन सभी बच्चे को दूसरी दुनिया में कैसे रहा जाता है उन सबको बता रहे होते हैं। यहाँ पे क्लास रेप सभी बच्चे को अपने काम बांट लेती है जिससे उन्हें पता रहे कि उन्हें करना क्या है। अभी यहाँ पे सारे बच्चे अपने अपना काम करने लग जाते हैं। ये सभी लोग मजे से अपना अपना काम कर रहे होते हैं, लेकिन ये मजा बहुत देर तक नहीं चलता। क्लास की कुछ लड़कियां कहते हैं कि हम ये सब काम क्यों करें। ये बात कहने के बाद ये लड़कियां यहाँ से जाने लगती हैं, लेकिन क्लास के लीडर उन सबको रोकने की कोशिश करती है, लेकिन तब भी ये लड़कियां काम करने के लिए तैयार ही नहीं होती। उन सबको यहाँ पे जाते देखकर क्लास की बाकी बच्चे भी यहाँ पे जाने की सोच रहे थे और सबको यहाँ पे जाते देखकर क्लास लीडर बहुत ज्यादा घबरा जाती है। अभी यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पे कुछ नर्स और बाकी के कुछ बच्चे ही काम कर रहे होते हैं और कुछ बच्चे आराम कर रहे होते हैं बिना किसी काम किए। दूसरी तरफ हमें दिखाया जाता है कि कुछ नर्स बच्चों को बचाने की कोशिश कर रहे होते हैं और बहुत ज्यादा थक जाते हैं, जहाँ पर ये नर्स बात कर रहे होते हैं कि इन्हें अपनी स्किल्स को बढ़ाना पड़ेगा। अगला सीन रात का होता है जहाँ पर ये छपरी वाले लड़के सारे के सारे अपने स्किल्स को बढ़ाने के लिए गॉब्लिन से लड़ रहे होते हैं और इन लोगों के ऊपर नर्स भी नजर रखे होते हैं और उन सब की बातें ये नर्स सुन लेते हैं कि ये छपरी लड़के एक हारम बनाने की प्लान कर रहे हैं। उन बदमाश लोगों का ये जो सारा प्लान होता है ये नर्स सुन लेते हैं और जाके क्लास लीडर को ये सारी बातें बता देते हैं। ये सुनकर क्लास लीडर कहती है कि अगर ऐसी बात है तो वो भी अपना लेवल अप करेगी। दूसरी तरफ ये जो छपरी लड़के होते हैं ये लोग अपने चार्म स्किल और बाकी स्किल अपग्रेड कर रहे होते हैं। तभी इनके सामने क्लास लीडर आ जाती है। तभी ये लोग सोच रहे होते हैं कि अभी क्लास लीडर को धर लिया जाए। तभी वहाँ पे नर्स आ जाते हैं और अपना मैजिक का इस्तेमाल करके क्लास लीडर को बचा लेते हैं। नर्स यहाँ पे अपना सील स्किल का इस्तेमाल करके उन लोगों की स्किल को सील कर देते हैं। अब इन छपरी लड़कों का प्लान सबको पता चल जाता है, इसलिए अब निश्चित किया जाता है कि इन छपरी लड़कों को ग्रुप से बाहर निकाल दिया जाए और वहाँ पे जितने भी लड़कियाँ होती है उन सबको भला बुरा कहते हैं और उन्हें बाहर निकाल देते हैं। थोड़ी देर के बाद ये बदमाश लड़के वापस आते हैं और अपने स्किल्स को अपग्रेड करने के बाद ये छपरी लड़के वहाँ पे उन सारे बच्चे को काफी ज्यादा परेशान करते हैं और यहाँ पे सब कुछ तहस नहस करने के बाद वहाँ से चले जाते हैं। और अगला सीन नर्स का होता है, वो काफी ज्यादा निराश होते हैं क्योंकि इस बार वो लोग उन छपरी लड़कों से हार चुके हैं और यहाँ पे जो कुछ भी यहाँ पर हुआ इन सब का ब्लेम वो लोग अपने ऊपर ले लेते हैं और बाकी बच्चे जितने भी होते हैं वो सभी उनको ही ब्लेम करने लगते हैं। और यहाँ पे क्लास लीडर सबको समझाने लगती है इसमें इन नर्स की कोई भी गलती नहीं है, लेकिन क्लास लीडर की बातें कोई भी नहीं सुनता। और यहाँ पे जो नर्स होते हैं वो ग्रुप से चुपचाप चले जाते हैं। कुछ यही सीन हुआ था इन नर्स के साथ और अभी फिलहाल वो प्रेजेंट में हारुका के साथ हैं। ये स्टोरी सुनने के बाद हारुका उन्हें कहता है कि अरे यार तुमने तो काफी कुछ फेस किया है। हारुका उन नर्स से कहता है कि तुम्हें जितना भी खाना खाना है तुम खा सकते हो। और यहाँ पे ये लोग खाने पीने लगता है और हारुका कहता है कि लोनर ना होना भी काफी अच्छा है। और अगले दिन ये जो नर्स होते हैं वो हारुका को छोड़कर जाने लगते हैं और हारुका उन्हें बाय करता है। नर्स हारुका को भी अपने साथ चलने के लिए कहते हैं। नर्स हारुका को कहते हैं कि वो सबसे पहले एक, एक टाउन ढूंढेंगे जिसके बाद वो लोग एक एडवेंचर स्टार्ट करेंगे। हारुका उनका आइडिया सुनता है लेकिन उनके साथ जाने से मना कर देता है क्योंकि उसे अभी अकेले रहने में काफी ज्यादा मजा आ रहा है। हारुका की ये बात सुनने के बाद ये नर्स भी यहाँ से चले जाते हैं। वो लोग के यहाँ से जाने के बाद हारुका सोचता है कि वो भी उनके साथ जाना चाहता था, लेकिन उसके जो स्टैट्स है वो बहुत ज्यादा लो है, इसलिए वो उनके साथ नहीं जा सकता। हारुका यहाँ पे आगे बढ़ता है और देखता है कि उसके बाकी के क्लासमेट क्या कर रहे हैं और रात के समय वो कैंपिंग एरिया में जाता है और देखता है कि वहाँ पे कोई नहीं है। अभी यहाँ पर हारुका अपनी एक स्किल का इस्तेमाल करता है जिससे वहाँ पर बच्चों के फुटप्रिंट दिखाई देते हैं। चलते चलते यहाँ पर हारुका जंगल के थोड़े से अंदर आ जाता है जहाँ पर उसे उसकी क्लास की कुछ लड़कियाँ मिलती है जो उसे नोटिस कर लेती है। हारुका उन्हें देखने के बाद यहाँ से भागने की कोशिश करता है, लेकिन वो लड़कियाँ उसे रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन हारुका तब भी वहाँ पे नहीं रुकता। तब यहाँ पे एक लड़की कहती है कि प्लीज रुक जा। ये प्लीज की बात सुनकर हारुका वहाँ पे रुक जाता है और वो उन लड़कियों से पूछता है अच्छा बताओ क्या हो। और ये लड़कियां कहते हैं कि वो लोग उन नर्स को ढूंढ रही है।
और कहते हैं कि तुम्हें अगर उन नर्स के बारे में कुछ पता है तो उन्हें बता दे। और हारुका उन्हें कहता है कि मैं जानता हूँ तुम उन नर्स से अपना काम कराना चाहते हो। और उन लड़कियां कहते हैं कि अरे नहीं, हमें उन नर्स से माफी मांगनी है। और उनको देखकर हारुका कहती है कि ये लड़कियां ये लड़कियां तो बहुत सीरियस है। हारुका उन लड़कियों से कहता है कि वो नर्स को नहीं ढूंढ पाएंगे। ये लड़कियां हारुका से फिर भी रिक्वेस्ट करती है और हारुका यहाँ पे देखता है कि उसकी एक स्किल एक्टिवेट हो चुकी है और ये जो तीनों लड़कियां हैं वो उसकी गुलाम बन चुकी है। लेकिन हारुका सोचता है कि वो इस स्किल को डीएक्टिवेट कर देगा। तभी यहाँ पे क्लास की लीडर हारुका के पास आ जाती है, लेकिन हारुका यहाँ पे अपने स्किल को डीएक्टिवेट करने में इतना ज़्यादा बिजी होता है कि वो क्लास लीडर को नोटिस भी नहीं कर पा रहा होता है। जब क्लास के लीडर की बातें जो उसको बार बार बुलाने के बाद हारुका नहीं सुनता है तो एक क्लास लीडर उसका नाम जोर से चिल्लाने लगती है। हारुका क्लास लीडर से पूछता है कि वो यहाँ पे क्या कर रही है। और अगला सीन बदमाश लड़कों का होता है और यहाँ पर ये लोग अपने प्लान एक्सक्यूट करने के लिए तैयार होते हैं। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। अभी तक इस anime के सिर्फ दो ही एपिसोड आए हैं और, और दो आने के बाद हम उस दोनों को भी कंबाइन करके पूरा कर देंगे। तब तक ये कहानी आपको कैसी लगी comment section में जरूर बताना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।